नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त अपीशेक शर्मा और इस वीडियो में बात करने वाले हैं UPL स्टॉक के बारे में तो शुरू करते हैं आज के 15 मिनट चार्ट के अगर मैं बात करता हूँ करीबन 0.45% की तेजी स्टॉक ने पनागर दिखाई है देख सकते हैं 719 रुपे पर ट्रेड करता हुआ स्टॉक नजरा रहा है वहीं 3 आवर चार्ट के अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर सेम रेंज में ट्रेड करता हुआ स्टॉक नजरा रहा है साइडवेज की तरह बहेव कर रहा है देखिए अगर गिरावट यहाँ पर आती है तो नीचे की तरफ 700 रुपे का एक सपोर्ट लगा कर चल सकते हैं इसको as a stop loss यूज़ करना है और हमारे सपोर्ट लेवल को भी अगर स्टॉक प्रेक कर जाता है तो देखिए 675 तक के लेवल्स दिखा सकता है लेकिन यहाँ से अगर एक up move stock बनाता है एक bounce back हमें बना कर दिखाता है तो आने वाले trading sessions में जो target stock achieve करेगा वो है 750, 775 तक के targets हमें achieve होते हुए stock में नज़रा सकते हैं तो अभी fresh buying को यहाँ पर avoid करें wait and watch की strategy अपना कर चलने पड़ेगी देखिए जैसे ही buying का मौका बनता है हम एक video जरूर बनाएगे तो यही strategy आपको उपनानी है UPL stock में आप चाहें तो अपनी खुद की analysis खुद की research जरूर करके चल सकते हैं तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद